अगर आपके घर में भी लौकी खाना पसंद नहीं किया जाता है तो बस आप अपने घर में सबको लौकी से बना हुआ ये हेल्दी और टेस्टी ढोकला बना के खिलाइए। साथ में उससे ये मज़ेदार सैंडविच बनाइए, सब मांग मांग कर खाएंगे।
Hello friends, welcome back to my channel cook at home with Nidhi Mehta.
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये लौकी का हेल्दी ढोकला। पर उससे पहले
अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको मेरे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ मेरी रेसिपी जरूर शेयर कीजिए।
आज की रेसिपी के लिए हम लौकी का यूज करने वाले हैं। बहुत बड़ी लौकी का पीस था, उसमें से मैंने एक छोटा पीस लौकी का काट लिया है। अब इसको हम छील लेते हैं। सबसे पहले छीलने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह से पानी से धो लिया है। अब इसको हमें इस तरह से रफली चॉप करना है। अगर इसमें मोटे बीज हों तो आप उसको निकाल दीजिएगा बीज को, और इसको मिक्सी के जार में डालते जाएंगे। थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ ग्रेटेड अदरक। अदरक को आप छोटे पीसेस में करके भी डाल सकते हैं। अदरक को मैंने इसलिए ग्रेट कर लिया है ताकि ये अच्छी तरह से पिस जाए। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक हरी मिर्च। साथ ही इसमें डाल देते हैं दो बड़े चम्मच भर के दही। दही जो है वो हमें रूम टेम्परेचर का लेना है। बस अब हम इसको पीस के इसकी एक प्यूरी रेडी कर लेते हैं। ये लौकी को मैंने अच्छी तरह से पीस लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कटोरी बेसन और आधा कटोरी सूजी। अब इसके अंदर एक चम्मच दही और डाल देते हैं और इसको हम फिर से पीस लेते हैं। सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, मोटी या बारीक, आपके पास जो भी अवेलेबल हो। ये देखिए मैंने सभी चीजों को अच्छी तरह से पीस लिया है। इसको पीसने के लिए मैंने दो चम्मच पानी और डाला था क्योंकि ये बहुत थिक था। फ्रेंड्स, एक बात का इसमें ध्यान रखिएगा कि लौकी में अपना ही वाटर कंटेंट बहुत ज्यादा होता है, इसीलिए हम इसमें ज्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। अब इन सब मटेरियल को हम एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम इसको कवर करके दस से पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देते हैं, जिससे सूजी अच्छी तरह से फूल जाएगी।
एक कढ़ाई में ये स्टैंड रख देते हैं। स्टैंड की जगह आप कोई कटोरी कुछ भी रख सकते हैं। और इसमें हम डाल देते हैं एक गिलास भर के पानी। साथ में मैं एक छोटा सा नींबू का टुकड़ा डाल रही हूँ, जिससे कढ़ाई का कलर चेंज नहीं होगा पानी बॉईल होने पे। अब इसको हम ढक के बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं।
एक बर्तन में डाल देते हैं थोड़ा सा ऑयल। बस तीन से चार बूंदें ही मैंने ऑयल की डाली हैं और इसको अच्छी तरह से ग्रीस कर लेते हैं। आप ये मैं तो केक टिन ले रही हूँ, आपके पास जो भी बर्तन अवेलेबल हो, कोई भी कटोरा ले सकते हैं या पतीला ले सकते हैं, नहीं तो आप इसको प्लेट में भी बना सकते हैं।
और छोटे पीसेस बनाने हो तो इसको आप कटोरी में भी बना सकते हैं। अच्छी तरह से मैंने इसको ग्रीस कर लिया है सब तरफ से। चलिए अब इसको साइड कर देते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। नमक मैं इसमें ज्यादा नहीं डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, पर थोड़ा हल्का ही रखिएगा इसमें। और वन एट्थ चम्मच के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। साथ ही इसमें डाल देते हैं पिंच ऑफ हींग। एक चम्मच इसमें कुकिंग ऑयल डाल देते हैं और एक चम्मच ही डाल देते हैं इसमें इनो फ्रूट सॉल्ट। अगर आपके पास सैशे है तो एक सैशे डाल दीजिएगा, और अगर इनो ना हो तो आप इसकी जगह बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, पर वो थोड़ा कम डालिएगा, आधा चम्मच के करीब। अब इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, बस दो से तीन चम्मच पानी डाला है मैंने इसमें, और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इमीडिएटली हम इसको डाल देंगे ये जो हमने टिन रेडी करके रखा है। दो से तीन बार इसको टैप कर देते हैं। ऊपर से लुक अच्छी आए इसलिए थोड़ा सा मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इतनी देर में हमारा पानी भी बॉईल हो गया है। अब इस टिन को रख देते हैं हम इसमें और मीडियम आंच पे हम इसको ढक के दस से बारह मिनट के लिए हम इसको स्टीम करा लेंगे। बारह से पंद्रह मिनट के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था, ढक्कन हटा दिया था और देखिए ये कितना बढ़िया फूल गया है ढोकला। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल क्लीन हमारी टूथपिक निकल के आई है। चलिए अब इसको कढ़ाई में से निकाल लेते हैं आराम से और रूम टेम्परेचर पे इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद ही हम इसको डीमोल्ड करेंगे। ढोकले को मैंने अच्छी तरह से रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लिया है। अभी जो इसके साइड्स हैं, जो एजेस हैं, इनको हम हल्का सा स्क्रैच कर लेते हैं, जिससे इसको डीमोल्ड करने में आसानी होगी। एक प्लेट को इसके ऊपर रखेंगे और हल्का सा हम इसको टैप करेंगे। ये देखिए कितने आराम से ये ढोकला निकल के आ गया है। और ये देखिए कितनी अच्छी जाली आई है, एकदम से सॉफ्ट ढोकला बन के ये रेडी हुआ है। अब चाहें तो आप इस ढोकले को ऐसे ही खा सकते हैं नाश्ते में, पर मैं आज इसका सैंडविच बनाने वाली हूँ। तो इसको हम हाफ कर लेंगे। इस तरह से हम इसको हाफ करके इसको दो पीसेस में डिवाइड कर देते हैं। ये इस तरह से मैंने इसको दो पीसेस में डिवाइड कर लिया है। एक पीस पे मैं लगा रही हूँ इमली खजूर की खट्टी मीठी चटनी। फ्रेंड्स, मैंने ढोकले के अंदर चीनी नहीं डाली थी, अगर आप डालना चाहें तो थोड़ी सी चीनी डाल सकते हैं। दूसरे पीस पे मैं लगा रही हूँ धनिया पुदीने की तीखी चटनी। अब ये मैंने पनीर के पतले पतले पीसेस कट करके रखे हैं, इसको मैं इसके ऊपर रख रही हूँ। अब इसके ऊपर हम दूसरा स्लाइस रख देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। पहले इसको बीच में से आधा कर लेते हैं। फोर पार्ट्स में इसको डिवाइड करने के बाद इसको इस तरह से डायगनली भी कट कर लेते हैं।
जिससे इसकी लुक बहुत अच्छी आएगी और बिल्कुल सैंडविच वाली आएगी। अब फाइनली हम इस पे एक तड़का लगा लेते हैं और उसके लिए मैंने इसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया है पैन में। ऑयल को ऑयल को हम हल्का सा गर्म कर लेते हैं और इसमें मैं डाल रही हूँ ये आधा चम्मच सरसों के दाने। इन दानों को चटकने देते हैं। ये सरसों के दाने चटकने शुरू हो गए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये हरी मिर्च और साथ ही थोड़ा सा डाल रही हूँ कड़ी पत्ता। और बस गैस को अब हम बंद कर देंगे और इस तड़के को हम अपने सैंडविच ढोकले पे डाल देते हैं। बच्चे हों या बड़े, सबको लौकी खिलाने का ये बहुत ही अच्छा तरीका है। बहुत टेस्टी ढोकला बनके रेडी होता है। आप इसको बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं और बच्चे ये टिफिन पूरा फिनिश करके आएंगे क्योंकि उनको ये बहुत ही पसंद आएगा।
तो फ्रेंड्स, आप भी मेरी इस रेसिपी से एक बार ये हेल्दी और टेस्टी मिनटों में बनने वाला ढोकला जरूर बना के देखिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी।
जल्द ही एक नई रेसिपी के साथ आपसे फिर मिलूंगी। तब तक take care and bye bye.